दोस्तों, क्या आप सभी WhatsApp में किसी को भी फ़ोटो भेजते हो तो वो फ़ोटो एकदम लो क्वालिटी में जाता है और आप सभी किसी को भी फ़ोटो जब भेजोगे तो उसे हाई क्वालिटी में भेजना चाहते हो। दोस्तों, WhatsApp के अंदर एक ऐसा अपडेट आया है और वो अपडेट एकदम छुपा हुआ है, एकदम सीक्रेट है, किसी को भी उस अपडेट के बारे में नहीं पता है। तो अगर आप उस अपडेट के बारे में जानना चाहते हो तो यार जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। दोस्तों, वो अपडेट अभी आपके WhatsApp के अंदर है, उस अपडेट को यूज करने के बाद भी आपका फ़ोटो जो है वो हाई क्वालिटी में नहीं जाता है। मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट में नहीं बात कर रहा हूँ, अब आपको डॉक्यूमेंट में फ़ोटो भेजने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसका तकलीफ़ समझता हूँ कि डॉक्यूमेंट में जब कोई फ़ोटो भेजता है तो हर कोई इस फ़ोटो को देख नहीं पाता है, हर कोई को इसी तरीके से WhatsApp पे फ़ोटो भेजना पड़ता है। और इसी चीज़ को देखते हुए WhatsApp ने एक बहुत ही दमदार अपडेट लाया है और उस अपडेट को इस्तेमाल करने के लिए आपको यहाँ पे तीन डॉट पे जाना होगा, सेटिंग पे जाना होगा, स्टोरेज एंड डेटा के अंदर जाना होगा। यहाँ पे वो अपडेट है Media Upload Quality, देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे ऑटो में है। ऑटो मतलब जैसा पहले था वैसा ही, लेकिन अब यहाँ पे आप इसका क्वालिटी सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको नेट पैक बचाना है तो डेटा सेवर पे रखो, अगर आपको नेट पैक नहीं बचाना है, फ़ोटो की क्वालिटी एकदम बढ़िया में भेजनी है तो बेस्ट क्वालिटी पे रखो और ओके कर दो। तो देखो यहाँ पे अब जो फ़ोटो जाएगा वो मेरा बेस्ट क्वालिटी में ही जाएगा। लेकिन अभी भी एक कमी है, वो कमी क्या है कि अभी भी जब आप फोटो यहाँ पे भेजोगे तो वो बेस्ट क्वालिटी में तो जाएगा, ये इमेज जो अभी हमने भेजा ये बेस्ट क्वालिटी में तो गया, लेकिन ये भी कंप्रेस होके गया। और WhatsApp का कंप्रेस सिस्टम इतना फास्ट है कि आपको पता भी नहीं चलता है और आपकी फ़ोटो की क्वालिटी थोड़ी ख़राब हो जाती है उस फ़ोन तक पहुंचते पहुंचते। WhatsApp ये अपडेट ला रहा है और यहाँ पे इसका एक झलक आप देख लो। जब आप कोई फ़ोटो सेंड करने जाओगे तो वहीं पे आपको एक सेटिंग का आइकन मिलेगा और फिर यहाँ पे आपको फ़ोटो की क्वालिटी सेलेक्ट करने का ऑप्शन देगा और यहाँ पे आप ओरिजिनल क्वालिटी सेलेक्ट कर सकते हो। फिर आपका ये जो फ़ोटो है वो कहीं से भी क्वालिटी लूज नहीं करेगा, ओरिजिनल क्वालिटी में जाएगा और किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं होगा। और ये जो अपडेट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा 2.23.2.4 में।
और ये बीटा अपडेट में आपको ये फीचर देखने को मिलेगा। फिलहाल मैंने ये फीचर अपडेट तो कर लिया है, लेकिन मुझे अभी तक नहीं मिला गया। देखिए यहाँ पे फ़ोटो हमने सेलेक्ट किया, लेकिन अभी यहाँ पे सेटिंग वाला आइकन नहीं आया है, देख सकते हैं। तो आप इंतज़ार कीजिए और फिलहाल के लिए आप बेस्ट वाला जो सेटिंग है उस पर इस्तेमाल करके किसी को भी फ़ोटो सेंड कर सकते हैं। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए होंगे तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।